दोस्तों, ये कहानी है एक सच्चे प्यार की, जिसमें वो दोनों एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं, लेकिन उनका भरोसा फिर से एक दूसरे को खींच लाता है। तो आइए देखते हैं कि इस कपल को अपना प्यार कैसे मिला। मूवी की शुरुआत होती है और हम टाइलर को देखते हैं, जो समुद्र के पास एक रेस्टोरेंट में काम करता है। वो अपनी नौकरी से बेहद खुश था और उसको टिप भी अच्छी खासी मिल जाती थी। वो बोलता है कि मेरी लाइफ तो बिल्कुल परफेक्ट है। उसकी लाइफ में उसकी एक ब्यूटीफुल सी girlfriend एलिसन है। एलिसन के आने से पहले टाइलर को लगता था कि उसकी ज़िंदगी ब्लैक एंड व्हाइट है, लेकिन एलिसन के आने के बाद उसकी लाइफ अब कलरफुल हो गई है। टाइलर अपने रिलेशनशिप को और बेटर बनाने की कोशिश कर रहा है और एलिसन भी उसके साथ उसका साथ देती है। उन दोनों का रिश्ता एकदम परफेक्ट है। टाइलर के घर पर उसकी मॉम और सिस्टर आती है। टाइलर की मॉम हमेशा काम में बिज़ी रहती है, इसलिए टाइलर अपनी छोटी सिस्टर का ख्याल रखता है। उसी रात को टाइलर अपने दोस्तों और एलिसन के साथ एक पार्टी में जाता है। टाइलर का दोस्त लूसी एलिसन की तारीफ़ करते हुए टाइलर को सलाह देता है कि तुम इसे अपने से दूर कभी मत जाने देना। थोड़ी देर बाद उसी पार्टी में उसका पुराना दोस्त चेस मिलता है। चेस उसे बोलता है कि तुम तो पहले से बहुत ज़्यादा बदल गई हो, जिसका मतलब था पहले एलिसन बहुत पार्टियाँ करती थी और अभी इस टाउन में आए हुए उसे छह महीने हुआ है। चेस एलिसन के ओल्ड टाउन से था, जिसलिए वो उसे पहले से जानता है। एलिसन अपने पास्ट लाइफ को पीछे छोड़ आई थी, जिस वजह से उसे इस बारे में बात करना थोड़ा अनकंफर्टेबल लगा, इसीलिए वो चेस को और उसकी बातों को पूरी तरह से इग्नोर करती है। तभी टाइलर उसके पास आता है तो एलिसन उसे बोलती है, तुम मेरे लिए ड्रिंक लेकर आओ। टाइलर ड्रिंक लेने के लिए जाता है तो वहाँ पर पहले से चेस मौजूद था। वहीं चेस टाइलर को बोलता है कि अगर तुम एलिसन को पहले से जानते हो तो वो बहुत वाइल्ड थी। तुम्हें पता है टाइलर, मैं और एलिसन पहले से एक दूसरे को डेट कर रहे थे। चेस की बात सुनकर टाइलर बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो जाता है। फिर वो बाथरूम के पास जाता है और वहाँ उसकी मुलाकात होली से होती है। वो दोनों एक दूसरे से बात करने लग जाते हैं। होली टाइलर को बोलती है कि हाल ही में मेरा ब्रेकअप हुआ है। वही टाइलर भी उससे बोलता है कि मेरी अभी अभी इंसल्टिंग हुई है। होली बोलती है कि तुम्हारा इंसल्ट कौन कर सकता है। उसके साथ फ्लर्ट करने की कोशिश कर रही थी, जिसके बाद वो दोनों अलग अलग पार्टी एंजॉय करते हैं। टाइलर पार्टी में बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लेता है और उसे बहुत नशा हो जाता है। तभी उसके पास एलिसन आती है और उसे पूछती है कि क्या हुआ है। टाइलर चेस को देखते हुए एलिस से बोलता है कि तुम पहले उसको डेट कर रही थी ना, छह महीने हो गए हैं और हम अभी तक इंटीमेट नहीं हुए हैं। इस बात से टाइलर बहुत ज़्यादा अपसेट था। एलिसन उसे समझाने की कोशिश करती है लेकिन वो समझता नहीं। वो एलिसन को भी उस पर बहुत गुस्सा आता है, जिस वजह से वो दोनों ब्रेकअप कर लेते हैं। इसके बाद टाइलर पार्टी से निकल के बाहर आता है तो बाहर उसे होली मिलता है। टाइलर उसे बोलता है कि मेरा अभी अभी ब्रेकअप हुआ है, तो होली उसे बोलता है आओ हम कहीं बाहर चलते हैं। जिसके बाद वो दोनों क्लब में जाते हैं और डांस करते हैं। तभी होली टाइलर को किस करती है, फिर उसे ड्रग्स देती है। इसके बाद वो घर पे आते हैं और वहाँ पर इंटीमेट हो जाते हैं। सुबह होती है और टाइलर की आँख खुलती है तो वो देखता है कि वो जिस घर में है वो बहुत ही आलीशान घर है। वो होली से पूछता है कि हम कहाँ पर हैं, तो होली उसे बोलती है कि इस घर का ओनर कहीं बाहर गया हुआ है, तो मैं पूरी गर्मियों के लिए इस घर की देखभाल कर रही हूँ। होली अपने निकाले हुए फ़ोटो को देख रही थी। उसने बहुत ही अच्छे फ़ोटो निकाले थे, जिसे देखकर टाइलर सरप्राइज़ था। इसके बाद होली और टाइलर पूल के पास जाकर बैठते हैं। टाइलर को ये जगह बहुत पसंद आती है। होली उसे बताती है कि ये मेरे डैड की पसंदीदा जगह है, लेकिन वो पूरी लाइफ हमेशा काम में बिज़ी रहे। उसके थोड़ी देर बाद वो दोनों फिर से इंटीमेट हो जाते हैं। वो दोनों एक दूसरे को जानने की कोशिश करते हैं, जैसे कि उनकी फैमिली और उन्हें क्या पसंद है, उनका आज का दिन बहुत ही सुंदर गुजरता है। अगले दिन टाइलर वहाँ से निकल रहा था, तभी वो होली से बोलता है कि ये जो कुछ भी हमारे बीच हुआ है वो बहुत ही स्पेशल है। जिसके बाद वो अपने घर चला जाता है। घर पर आके टाइलर अपना फोन देखता है, जिसमें एलिसन का एक मैसेज था कि एलिसन फिर से उससे बात करना चाहती है। अगले दिन टाइलर एलिसन के घर जाता है। एलिसन उसे बोलते है कि तुम्हारे आने से पहले मेरी लाइफ अलग थी, मैं बहुत ही अजीब थी और हमेशा ड्रिंक करती रहती थी और साथ ही सब कुछ छोड़कर मैंने इस शहर में आने का फैसला किया ताकि मैं एक नॉर्मल लाइफ जी सकूं। लेकिन हमारे बीच जो कुछ भी है वो मुझे बेहद खास लगता है और इसलिए मैंने थोड़ा इंतजार किया। टाइलर एलिसन की बात समझ जाता है। फिर एलिसन उसे I love you बोलती है और दोनों का फिर से पैचअप हो जाता है। इसके बाद समर वेकेशन खत्म हो जाती है। टाइलर जब स्कूल जाता है तो उसी के क्लास में ही उसे होली फिर से मिलती है। वो उसे देखकर सरप्राइज हो जाता है। होली टाइलर को बताती है कि मेरी फैमिली ने डिसाइड किया है कि हम अब यहीं पर रहेंगे। होली ने टाइलर और एलिसन को एक साथ देखा था तो वो टाइलर को उसके लिए कॉन्ग्रेचुलेट करती है। टाइलर होली से बोलता है कि प्लीज हमारे बीच जो कुछ भी हुआ ये बात किसी को भी मत बताना। होली भी समझ जाती है। फिर जब लंच टाइम होता है तो लंच ब्रेक के दौरान एलिसन और होली एक साथ आते हैं। होली अब उनके ग्रुप का हिस्सा बन चुकी है। तभी आज रात के पार्टी के लिए होली सभी को इनवाइट करती है, लेकिन टाइलर मना कर देता है। उसको ये सब थोड़ा अजीब लगता है। फिर होली टाइलर को स्कूल में एक जगह पर अकेले मिलने के लिए बुलाती है। टाइलर वहाँ पर आता है तो होली उसे किस करने लगती है, लेकिन टाइलर बोलता है कि अब हम दोनों ऐसा नहीं कर सकते, हमारे बीच जो कुछ भी उस टाइम में हुआ था वो सिर्फ एक गलती थी। एलिसन और मेरा अगर ब्रेकअप नहीं होता तो मैं ऐसा कभी नहीं करता। होली टाइलर की बात से बहुत हर्ट हो जाती है। वो बोलती है कि तुमने मेरा इस्तेमाल किया है और मुझे इसके लिए पछताना पड़ेगा। अब अगले दिन होली एलिसन और उनकी दोस्त लीडिया आपस में बात कर रहे थे। तभी लीडिया होली से बोलती है कि मैंने तुम्हारा नाम चेक किया लेकिन मुझे सोशल मीडिया में तुम्हारी प्रोफाइल नहीं मिली, जिस पर होली बोलती है मैंने सब कुछ डिलीट कर दिया है, मेरे जितने भी सोशल मीडिया फ्रेंड्स हैं वो डायरेक्टली मुझे कॉल कर लेते हैं। लीडिया को होली की बात बहुत अजीब लगती है। इसके बाद ये हैंग आउट करने के लिए टाइलर के कैफे में आते हैं। यहाँ पर होली अपना फोटो सबको दिखाती है। उनमें से एक फोटो में टाइलर भी था, लेकिन उस फोटो में उसका चेहरा दिखाई नहीं दे रहा था। टाइलर ये देखकर डर जाता है। फिर सभी बीच पर घूमने के लिए जाते हैं। तभी एलिसन पूछती है कि उस फोटो में वो लड़का कौन है। होली बोलती है कि जब मैंने उसे पहली बार देखा था तो मुझे पता था कि हमारे बीच एक कनेक्शन है और उस रात जो कुछ भी हुआ था वो एलिसन को बता देती है। होली टाइलर को जेलस फील करवाना चाहती थी, इसलिए वो उसके दोस्त गिल को किस करने लगती है। वहीं एलिसन और होली अब अच्छी दोस्त बन जाती हैं, लेकिन ये टाइलर को अच्छा नहीं लगता। आज रात भी एलिसन और होली साथ में थे। उनकी बातचीत से होली को पता चलता है कि टाइलर और एलिसन अभी तक इंटीमेट नहीं हुए हैं। होली एलिसन से बोलती है कि तुमने सही किया। होली उन दोनों को पूरी तरह से दूर रखने की कोशिश कर रही थी। वहीं दूसरी तरफ टाइलर अपने दोस्त गिल को होली के बारे में बताता है और बोलता है कि वो मुझे जेलस फील करवाने के लिए तुम्हारे साथ ये सब कर रही है। गिल को ये बात अच्छी नहीं लगती। गिल इस बात पर गुस्सा हो जाता है। उसे लगता है कि होली सच में उसे पसंद करती है। अगले दिन होली सीधे टाइलर के घर पहुंच जाती है। टाइलर होली को अपने आप पर देखकर गुस्सा हो जाता है और पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। होली बोलती है कि मुझे तुम्हारी फैमिली से मिलना है। टाइलर उसे मना कर देता है, लेकिन होली उसे बोलती है कि मैंने हमारे बारे में सब कुछ एलिसन को बता दिया है। ये सुनकर टाइलर डर जाता है और उस पर वो चिल्लाने लगता है। होली बोलती है मैं सिर्फ मज़ाक कर रही थी और मैं तो सिर्फ़ तुम्हें डरा रही थी। अगले दिन टाइलर स्कूल में देखता है कि होली की मॉम विज़िट करने के लिए आई है। वो जाकर होली की मॉम से बात करता है और बात करने के दौरान उसे पता चलता है कि होली ने अपने बारे में सब झूठ बोला है। वही होली की मॉम टाइलर से बोलती है कि हम दोनों मिले हैं, इसके बारे में उसे बताना मत। वो एक्चुअल में होली की स्टेप मॉम है। होली और टाइलर जिस घर में रहते थे, वो घर भी होली का ही है। पिछली रात एलिसन और होली जब हैंग आउट कर रहे थे तो एलिसन को लगा कि होली थोड़ी अजीब है। इसके बारे में वो लीडिया को बताती है। वही लीडिया भी उसे बताती है कि मैंने भी होली को सोशल मीडिया में हर जगह ढूँढने की कोशिश की, लेकिन वो कहीं नहीं मिली। कुछ तो गड़बड़ है। इन दोनों की बातें होली सुन लेती है। लीडिया अब उनके लिए खतरा बन सकती थी। फिर जब वो दोनों कैंटीन में बैठे थे तो होली उनके लिए मिल्क शेक लाती है। मिल्क शेक पीते पीते लीडिया को अटैक आने लगता है और वो नीचे गिर जाती है, जिसके बाद उसे हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया जाता है। टाइलर एलिसन से कॉलेज में मिला तो इस इंसिडेंट से एलिसन बहुत डर जाती है। वो उसे गले लगाकर बोलती है कि तुम मेरे साथ हो, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा लकी हूँ। इसके बाद होली अपनी स्टेप मॉम से बात करती है। होली अपनी स्टेप मॉम पर गुस्सा थी, क्योंकि उसे अभी तक अपने डैड के सारे पैसे नहीं मिले थे। उसकी स्टेप मॉम उसे बोलती है कि तुम्हें तुम्हारे सारे पैसे मिल जाएँगे, लेकिन तुम्हें थेरेपी के लिए जाना होगा। होली को मेंटल प्रॉब्लम है और उसे साइकोलॉजिस्ट के पास जाना अच्छा नहीं लगता है। वो बोलती है कि वहाँ जाने से अच्छा तो मैं मर जाऊँ। उसकी स्टेप मॉम भी उससे बहुत डरती है, क्योंकि वो कभी भी कुछ भी कर सकती है। वहीं आज होली और एलिसन हमेशा की तरह एक साथ समय बिताते हैं। इस वजह से टाइलर को बहुत अजीब लगता है। एक दिन टाइलर एलिसन के साथ टाइम स्पेंड करना चाहता था, लेकिन एलिसन उसे बोलती है कि अभी अभी होली को पता चला है कि वो प्रेग्नेंट है और उसे मेरी हेल्प की ज़रूरत है। अब टाइलर इस बात से और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है। उधर होली और एलिसन हैंग आउट करते हैं। तभी होली से पूछती है कि अगर तुम्हारा और टाइलर का बेबी होता है तो तुम क्या करती? वैसे भी तुम लोग तो बहुत परफेक्ट कपल हो, तुम्हारा कभी भी ब्रेकअप नहीं होगा। इसके बाद होली सीधे टाइलर के घर पहुँच जाती है। वो उसकी सिस्टर से बात करती है। टाइलर ये देखता है और उसे बेहद गुस्सा आता है। वो उसका हाथ पकड़कर उसे ज़बरदस्ती घर से बाहर निकाल देता है और बोलता है कि तुम मेरी girlfriend नहीं हो। होली बोलती है कि तुम मुझे इस तरीके से चीट नहीं कर सकते, मैं तुम्हारे बच्चे की माँ हूँ। टाइलर बोलता है कि क्या तुम मेरी हालत नहीं देख सकती, मैं इस बच्चे को सपोर्ट नहीं कर सकता। होली बोलती है कि जब तक हम एक दूसरे के साथ हैं और अगर हम एक दूसरे से प्यार करेंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। टाइलर बोलता है कि हमारे बीच में ऐसा कुछ भी नहीं है, वो सिर्फ़ एक गलती थी। टाइलर वहाँ से जाने लगता है तो होली उसे पीछे से पकड़ लेती है और उसे जाने नहीं देती, लेकिन टाइलर अपना हाथ छटकता है तो होली नीचे गिर जाती है, जिससे वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाती है। उसी दिन के रात को होली एलिसन के पास जाती है और उसके और टाइलर के बीच जो भी हुआ था वो सब कुछ उसे सच सच बता देती है। टाइलर भी होली के बारे में सोचने लगता है और वो सीधे लीडिया के पास हॉस्पिटल में जाता है और उससे पूछता है कि रियल में आखिर हुआ क्या था। लीडिया बताती है कि वो हमेशा कैंटीन से ही मिल्क शेक लेती है, लेकिन उस दिन होली मिल्क शेक लेने गई थी, जिसे पीकर मेरी ये हाल हो गई। मुझे लगता है कि होली ने मेरे मिल्क शेक में कुछ तो मिला दिया था। वहीं अब टाइलर लीडिया को सब कुछ सच बता देता है और बोलता है कि अब मैं एलिसन को सब कुछ सच बता दूँगा। अगले दिन वो एलिसन को मिलने के लिए बुलाता है और वो बोलता है कि मैं तुमसे कुछ बोलना चाहता हूँ, लेकिन एलिसन को पहले से सब कुछ पता था, जिस वजह से वो उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वो बोलते है कि हमने प्रॉमिस किया था कि हम एक दूसरे से कोई भी सीक्रेट नहीं छुपाएँगे। फिर वो गुस्सा होकर वहाँ से चले जाती है। इसके बाद रात में होली का टाइलर को मैसेज आता है और वो बोलती है कि अब तुम दोनों का ब्रेकअप हो चुका है, तो अब हम एक साथ रह सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन टाइलर उसे कोई जवाब नहीं देता। अगले दिन स्कूल में टाइलर के पास पुलिस आती है। पुलिस वाला बोलता है कि फेरोनिका ने तुम्हारे खिलाफ आरोप लगाए हैं। अब ये फेरोनिका कौन है, इसके बारे में तो टाइलर को कोई जानकारी ही नहीं थी। टाइलर पर फेरोनिका को चोट पहुंचाने का आरोप लगा था, ये बहुत सीरियस नहीं था। रात में टाइलर फेरोनिका के बारे में सर्च करता है तो उसे पता चलता है कि फेरोनिका कोई और नहीं बल्कि होली है। जिसके बाद वो होली के बारे में और जानकारी निकालता है तो पता चलता है कि होली पहले जिस स्कूल में थी वहाँ भी उसने एक स्टूडेंट पर हमला कर दिया था। होली पूरी तरह से मानसिक रूप से बीमार है। वहीं उधर रात में होली सीधे एलिसन के घर पहुंच जाती है और उसे चोट पहुंचाकर उसके हाथ पैर बांध देती है और उसकी फोटो वो टाइलर को भेज देती है। टाइलर बहुत ज्यादा डर जाता है, अपने दोस्त को मदद के लिए कॉल करता है। फिर वो जल्दी से एलिसन के घर के लिए निकल जाता है। एलिसन होली से पूछती है कि तुम ये सब क्यों कर रही हो, कि जिस तरह से टाइलर ने मेरा इस्तेमाल किया था उसी तरह से उसे पाने के लिए मैं तुम्हारा इस्तेमाल कर रही हूँ। तुम बहुत बेवकूफ हो क्योंकि तुमने मेरी प्रेगनेंसी की कहानी मान ली थी। होली एलिसन को अपने घर ले आई थी। वही थोड़ी देर बाद उसकी स्टेप मॉम वहाँ पर आती है। जब उसकी स्टेप मॉम एलिसन को देखती है तो तभी होली पीछे से आकर उसे मार देती है। फिर थोड़ी देर बाद टाइलर वहाँ पहुंच जाता है और पूछता है कि एलिसन कहाँ है। होली बोलती है कि हमारा वीकेंड कितना शानदार था और जब हम दोनों साथ में थे तो मुझे किसी भी चीज की टेंशन नहीं हो रही थी। होली उसे कुछ भी नहीं बताती। तभी टाइलर के चेहरे पर एलिसन का खून टपक कर गिरता है। होली ने एलिसन को ऊपर लटका दिया था। टाइलर जल्दी से एलिसन को नीचे उतारता है। एलिसन बेहोश थी लेकिन वो अभी भी जिंदा है। होली पूरे घर को लॉक कर देती है। टाइलर और एलिसन वहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं तो उन्हें होली की स्टेप मॉम की लाश मिलती है। टाइलर को बेडरूम के दरवाजे के बारे में पता था तो वो दोनों वहाँ से बाहर निकल जाते हैं। बाहर आकर दोनों देखते हैं कि होली बंदूक लेकर खड़ी है। वो बोलती है कि मैंने रियलाइज किया है कि अगर एलिसन मर जाती है तो हम दोनों एक साथ रह सकते हैं। टाइलर उसकी बातों से डर जाता है और उसे समझाने की कोशिश करता है। होली एलिसन को मारने ही वाली थी कि तभी टाइलर बंदूक के सामने आ जाता है और उसके कंधे पर गोली लग जाती है। एलिसन एक रॉड को जमीन से उठाकर उससे होली के पेट में डाल देती है और फिर टाइलर का दोस्त भी आ जाता है और वो दोनों मिलकर उसे हॉस्पिटल में एडमिट करवा देते हैं। अब कुछ दिन बाद टाइलर अब ठीक हो चुका था। एलिसन और टाइलर के लाइफ में हुए इस इंसिडेंट के बाद उन्हें एहसास हो गया था कि वो दोनों एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं और वो दोनों एक साथ बेहद खुश हैं। फिल्म के अंत में हम देखते हैं कि उस रात होली को हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया था। एम्बुलेंस में एक ऑफिसर उसे बोलता है कि मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा और तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है। होली उसे देखकर भी ऑब्सेस्ड हो जाती है और अब वो उसे पसंद करने लगती है। और इसी के साथ आज की मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये कहानी कमेंट में जरूर बताइएगा और ऐसी ही Ajab Gajab Movies के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।